है हेलो फ्रेंज्स मेरे अंदर उक्मार और आप सभी का सुजय देटी कुलास में अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए गा और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्लिक कीजिए क्योंकि जो हमारा वीडियो बनाने का मकसद है यही है कि आपको एक्सल की जो क्लास है आप घर बैठे बैठे या ओफिस में कहीं भी पसानी से इसको ले सकें और सीख सकें और मैं आपको इसमें बेसिक से लेकर एडवांस सारा का सारा क्लियर करा हुआ तो चलिए हमारे एक्सल खुल गया है तो हमने प्रिवेश क्लास में बेसिक कंसर्प्स काफी क्लियर कि तो चलिए हमारे पास यहां पर आज हम जैसे कि यह हमारा टॉपिक है यहां पर हमारे पर सीट वन लिक सीट टू यानि की वर्क सीट है और आज हम जो है वर्क बुक जो हमने ओपन किया है वर्क विंडू है और इसमें हमारी जो वर्क सीट कुली है जैसे कि मैंने आपको बताया भी था कि हमारे पास जो रोज होते हैं वह 10,48,576 होते हैं रोज और क्या मेरे 16,384 कॉलम्स होते हैं इन एच वर्क शीट तो वर्क शीट में हमारे पास जो है और व्क शीट होती क्या है एक्riers Colleifsre are called workbooks and each workbook holds one or more worksheet and also known as spreadsheet is called spread sheets in the name of the worksheet which is the name of the spreadsheet also so we have the first one we have to rename it on this one we will right click which is our sheet now it is by default 5 because in the previous class we had told that the one comes from three so if we need to change the sheet or when we need to change how to change the sheet so whoever is new in this channel please watch the previous class of the previous class, day one day two, day three today is our day five and for daily I will take new concepts and new videos so that you can learn the whole of the Excel so we will click the sheet we will right click on the worksheet and we have clicked on the rename because our first topic is renamed so we have supposed to keep this name as home this is called home and here we want to keep the name of the worksheet and we have here we have to keep the name of the worksheet and we have to keep the name of the worksheet and click here and this will be February data वह नहीं कितकी हो जाएगा प्रैवरेटर नहीं कर दो यह स्यफेरिक लुए रिमील जो करना जा है च्छूज कर सकते हैं यह देखए इस तरह से इसे राइट क्लिक करेंगे डैप कलर जो भी च्छूज करना चाहें आप च्छूज कर सकते हैं नहीं तो हम 제 Corn म kleine max यहां पर हम इंसर्ट करना चाहिए डिलीट करना चाहिए इस तरह सकती है और यहां पर हम प्लस करेंगे यह इस तरह सीट जो हमारे पास इंक्रीज होती चलियाए बढ़ती भी चलिए जाएगी और अगर सुपोज डैट इस राइट क्लिक किया और अगर हमै इसक कि हाँ पे shouldna add कर हम चाहते किशaltung करेंकि व्यारिी window सब्सक्राइब झालियर्ट में सब्सक्राइब हैं युल्साइब को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि यहांपे छोड़ा तो 9 यहांपे रोगया 8 यहांपे तो इससुट करके मैं हाप ऐसे छोड़ माइऑ देखी आ है तो देखी मि men इसको प्रेस करके में हो पे 7 कर दो और उसके बाद इसको प्रेस तो आप इसको एजली इस तरह से मूव कर सकते हैं अधर्वाइज आप इस पे रैट किलिक करके भी यहां से मूव और कॉपी कर सकते हैं तो में इंसर्ट किया डिलीट किया और रिनेम किया एंड मूव और कॉपी किया कॉपी भी कर सकते हैं आप सीट को और इसमें कोड़ प्र अब जो हमारे पास रीनेम हो चुका है ना सीख लिया है अब हम देखिए जिसे कि सपोस्ट डैट में आपे हों पे सपोस्ट डैट कुछ नेम टैप कर लेता हूं हापे जैसे कि मैंने आप पे मंदले में लिया जैनवरी यह जिसको ओटोफिल में जब कमांड करा हूं तब मैं आपको सीखा हूं गया सारा इसारा अब लाल मैं आपको यह जो तो ड्रैकर के बस इसलिए बता रहा हूं ताकि मैं यह जो डाटा है भी आज हमारा जो टॉपिक है वो वर्क शीट को यानि कि जो नीचे की शीट हमारे पास स्लाइड में सो रही है और मैंनी यह सब शीट जो है इस पर आज हम वर्क कर रहे हैं तो जैसे कि मैंने यहां पर हों करीप रहे हों कि जड़े हैं चलिए मैं दुबार लिख लेता हूं तो मैं इसको ऐसा करता हूं कि जएक हम घ्रेकर लिए और हमारे पास ये जो डाटा है यह देखिए जैनवरी में नहीं है उम पर है और पती से राइड क्लिक करता हूं को और इसे मूव और प्रॉपी जैस देखे यहापे जो है कि जो मुव स्लेक्ट सीट आप दिफोर सीट यानि कि से पहले या बाद में आपको जैसे भी आप चाहते हैं और वक्वन यहापे जो लिखा हुआ है इसको मैंने सेव नहीं किया है और डेपॉल जो वॉन की नाम साइस ओपन होता है अगर मैं हापे सेव करके भी आपको दिखाऊँ पेस्ट हो जाए जो कोफी कर रहे हैं उसको सारह सारह पेस्ट हो जाए तो ऑप Vallahi की करते है जैसी में किप wherever आक पर है किलिक करता हूँ थे कि हहाँ हमारे पर जो हom का डाटा één revenue भी हरों कना यह हम टू के नाम से बन गया है और जैना मैं इसे किलिक करता हूँ तो देखें, यहां पर हमारे पास जो यह data है, जो home पर था, वही same data हमारे पास home 2 पर भी आ गया है यानि कि यहां पर देखें, हमारे पास students क्या हुआ, जो home का data है, यानि कि उसमें हमने यह जो home 2 बना, एक तो यह move हुआ, move plus copy तो move क्या हुआ, जो इस home का data था, उसमें move भी हुआ, प्लस copy भी हुआ, तो इस तरह से हम move और copy कर सकते हैं, student तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि मैं बिल्कुल अराम से relax हो कि आपको समझा रहा हुआ हूँ, एक एक points क्लिर कर रहा हुआ हूँ, ताकि आप इसको बिल्कुल clear थरीके समझ सकें, और alternate days में से लेकर आ रहा हूँ, ताकि आप TTS में self practice भी कर सकें, और यह course जो ह करने के बाद आप course कर लेते हैं, तो certificate और टेस्ट का चार्ज रखा है, 350 रुपीज रखा है, आप नीचे डिस्क्रिप्टिन पे जाकर registration phone पे click करके आप register कर सकते हैं, और certificate का format भी मैं थोड़े दिन बाद मैं upload कर दूँगा, आप certificate भी दे सकते हैं, कि आपको certificate किस तरह का मिलेगा, काफी अच्छा certificate आपको मिलेगा, और यह आपको test देने के बाद जो है, certificate दिया जाएगा, आप जब तक test clear नहीं कर पाते हैं, त आप test clear कर लेते हैं, तो आपको certificate भेज दिया जाएगा, वाइग कोरियर के तुरू, और यह सारे charges 350 में included है, तो चलिए हम आगे के और बढ़ते हैं, तो हमने इसमें delete भी कर लिया, ओके मैं right click कर लेता हूँ, तो चलिए हम पर कर लेते हैं, तो हमने insert किया, delete किया, rename किया, move and copy, जो यह view code जो है, यह जो हम view code जो हम VBA करेंगे, यानि कि जब VBA coding और macro's हम करेंगे, तो हम इसको यूज में लेकर आएंगे, फिलाल हम अभी इसको close करते हैं, और next जो है, हमारे पास protect seat, previous class में मैंने आपको, जब हम यहाँ पे view पे, sorry, जब हम data पे गए थे, तो तो प्रिवेश क्लास में आपको जब आया था, रिवीव पे हमने किलिक किया, और रिवीव पे किलिक करने के बाद यहाँ पे हमने protect seat और protect ब़र भुक किया, और फिर सकी साथ साथ हमने अनप्रोटर्ट भी किया, तो अभी यह टॉपिक हम अभी इसको चोड़ते हैं, तो य यहां से में right-click करेंगे और इस seat को चिसे हमें protect देना है, तो आप यहां पे शीट पे जिसे कि क्या क्या protection देते हैं, आप चाहते हैं कि जो जो बहुत प्रोटेक्शन देना चाहते हैं, आप यहां पे उसे क्लिक कर सकते हैं, उसके बाद यहां पर आप पास्वर्ड एक एड पास्वर्ड दे लिया है, अब मैं इसको okay करता हूँ और दुबारे से उसी पास्वर्ड को repeat करते हैं, okay प्रेस करा, अब यह जो seat है, अगर मैं आपे कुछ भी डिलीट भी करना चाहूँ, डिलीट प्रेस करूँगा, तो यह डिलीट नहीं होगा, ना इसमें कोई changes होंगे, और ना है इसमें कोई work हो पाएगा, अगर मैं आपे कुछ भी लिखके type करता हूँ, तो यह कुछ भी work नहीं होगा, यह seat जो है, पूरी तरह से protect है, अगर आपको इसको unprotect करना है, तो आप दुबारे से इस पर right click करेंगे, right click करने के बाद आपको यहाप आप क्या सो होगा unprotect sheet, तो यहाँ पर click करेंगे और जो भी आपने password एंटर किया था, आप उसको दुबारे से re-enter करेंगे, अब यहाँ पर जो भी आप changes करना चाहें, अब वो changes हो सकते हैं, अगर आप delete करना चाहें, तो delete भी हो जाएगा, यानि कि अब यह unprotect है, आप जो भी changes करना चाहते है वो changes कर सकते हैं, उसके बाद आप right click करते हैं, right tap clear हो गया, और अगर आप इसको hide करना चाहते हैं, आप चाहते हैं, जो यह home 2 है, इसको आप hide करना चाहते हैं, आप इसको hide करेंगे, अब यह hide हो गया है, तो students इस तरह से हम अपनी sheet को hide भी कर सकते हैं, और अब अगर suppose that कि hide का option आप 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 आपको काफी अची तरह से क्लियर हो रहा होगा, और मैं आसा करता हूं कि आपको यह video अच्छी भी लग रही होगी, तो बस अगर आपको यह video अच्छी लग रही है, तो प्लीज इसको like जरूर कीजेगा, और आपके जो भी friend circle में जो भी हैं, और उ को सीखने की अच्छा रखते हैं, तो आप यह video जरूर को शेयर कीजेगा, ताकि वह भी घर बैठे बैठे या office कहीं भी सीख सके, और एक्सल की जो जौब है, उसको असानी से कर सके, और certificate हम जरूर अबलेबल करवाएंगे, तो प्लीज जरूर कीजेगा, और अगर आपको क कॉमेंट बॉक्स पजाकर आप कॉमेंट कर सकते हैं, हम आपकी प्रॉल्म को जरूर सोट आउट करेंगे, साथ ही साथ मैं उन लोगों को जरूर थोड़ा सा एक अलड़ करूंगा, कि प्लीज कॉमेंट आपकी एजुकेशनली कॉमेंट होनी चाहिए, मैंने कुछ लोग ऐस इसे होते है कि फाल्थू के मैसेजेश करते हैं, फाल्थू के कॉमेंट्स करते हैं और पुछ लिंक ऐसे बाद दाल देते हैं, जिससे स्टुटेशन को और कईव को प्रॉडम होती है, तो मैं उनसे रिक्वेश्ट करता हूं कि ऐसा गलत हरकत ना करें, क्योंकि यह एजुक तो पलीज सेरिक्वेस्ट है कि वो अब एसे हर के ना कर रहे हैं तो वो अपना नुकसान कर रहे हैं क्योंकि विए समाज किरें उसाइटी में रह रहे हैं लेकिन मेरा वीडियो का मकसद है कि आप इसको सीख सकें जितना मुझे आता है मैं चाहूंगा कि आपको वो पूरा का पूरा समझा सकों शिखा सकों क्योंकि एजुकेशन जितना बाटते हैं उतनी बढ़ती है यही कहा गया है तो हम चली आगे की और बढ़ते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास हम जहाँ पर कॉपी रिनेम सब कुछ कर चुके हैं और हमने साथी साथ वर्ग बुक को कॉपी किया और अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर तो स्टुट्स देखिए हम यहाँ पर जैसे सीट इंसेट करते चले जाएंगे यह सीट हमारे पास इंसेट होती चले जाई लेकिन अब देखिए जिसे कि यहाँ पर यह यह देखिए यह जो हम इसको जैसे जैसे करेंगे तो मूव भी वहाँ से देखिए इन डॉट डॉट का मतलब जो है कि इसके वागे भी सीट है बट वो शो नहीं हो रही क्योंकि यहाँ पे जो जितना भी स्पेस होता है वह सारा अकुपाई हो चुका है अगर आप देखना जाते हैं तो इससे हम इसली इसको म प्राइड हो गया लिए इस तरह से यह आप छों को स्कॉलंग भी चरह सकते हैं अगर आपको नीचे डान की स्कॉलिंग करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं इप यहां से कर सकते हैं इनले कर अपन Qun कर सकते हैं अबो नहें कि कम बिल्ग कि और अजय कि और रांग कि और रांग दो कि किasis और रांग हुआ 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 है आफ जैसे की हम इसको आफ शेफ करते हैं तो यहां से आफ और ब्रोब्शुムाइड़ दिराckt है और चेom प्रृब्श को करते हैं आफ ओकि यहां तो हम प्रक्री ciao कर०प आधा दिखा तो देकि यहां सेव किया यहां पर माय kinda श्युखर है और इसी इतार को जब आप से पर जाते हैं और दुमारction में डॉक्मेंट काय करके और यहां पर देखिए, अगर आप चाहते हैं, यहां पर देख कई सारे डाटा होते हैं, मैं इन सब में बताऊंगा, इसमें हमारे पास जो यूज होता है, जब हम मैक्रो यूज करते हैं, तो हम एक्सल मैक्रो एनेबल वर्ग बुग यूज करेंगे, और हम इसे अगर, ारे पास जो उपर नहीं हो रही है। से पुछिएगा कि आपके पास जो एक्सल है कौन सा एक्सल हैjun, तो इसको 97.000 2023, अगर उनके पराण एक्सल आप उपन नहीं होगा, अगर आप इस फॉर्मेट्ट है तब आप सेव करते हैं, ज हैन Is問 में और पुराने वाले पॉर्मेट में यह सेव होगा तो अब यह जब यह जब यह जब आप सेव करके जब देंगे इसको तो यह सेव जो ओपन है यह हो जाएगा और इजली वह यह चीज़ अपन करके वह सारा गशा डाटा किलियर कर लेगा इसके बाद यहां पे हमके प्लिक करते हैं और यह सार जब मैक्रो य्जी रड़े हैं ता उसमें बहुत जादा एसको रोला यॉज करते हैं और पीदिएपर किलिक करने के बाद ये जो डाटा है ये पीडिएफ पर हमारे पास सेव हो जाता यानि कि कोई अपली केसन कोंज आपको सॉफडर की युज नहीं करना आप को सीधार नॉर्मलली हाप पीडिएपर किलिक करना और उसके बाद जिसे किकशायता हूं मै मैं आपे म्यूजिक पे इस फाइल को सेव कर देता हूँ और देखेंगे अब मैं आपको भी कर रहा है यह कर देखेंगे जो डाटा था वो कनवर्ट कर किस ने पीडेप के फॉर्बट में कर दिया है तो अब यहां पर ही रहें कि यह जो ब्लैंक की इसलिए आ रहा है क्योंकि जो हमने हाँ पर यह बॉर्डर है यह नहीं लिया है और इसके अगर ग्रेड लाइन जो है अगर आप चाहते हैं कि यह शो ना हो तो आप व्यू पर जाएंगे और व्यू पर जाने के बाद आप ग्र सब्सक्राद यह किंगा जो तुर और यहानि चेंडा स्ब्सक्रादाश में लिक्राइब आपन सब्सक्राइब लिग करता हूं अब सब्सक्राइब तो देखेंगे कि जो पीदिंध मेर्य करेगा अब वह टेवल में करेगा लिख तो यानि कि जो भी जैसे ही आप वर्क करते हैं वह वैसे ही वर्क वहाँ पे पीडियाफ में अन्वर्ट कर देता है तो आई होप कि आपको समझने आ रहा हो और मैं स्टैप बाइ स्टैप आपको इक पॉइंट क्लिर करा रहा हूं ताकि आप एक्सल को अच्छी तरह से समझ सकें